राम राम जी, मैं संगीता और थे देख रहे हो Rangilo Jhunjhunu. अभी मैं मौजूद हूँ jhunjhunu के मोदिया की जाओ में, जेठा का राधिका शर्मा जी जो है वह यूक्रेन में फंस रहा और अभी वह काल ही है जो को आपका घर पहुँचे है। तो
मैं राधि मेरा नाम राधिका है। हम लोग यूक्रेन के विनित्सा शहर से हैं। हम लोगों ने वहाँ से तेईस मार्च को जब वहाँ पे कीव में हमला हुआ था, उसके बाद हमें यूनिवर्सिटी की तरफ से बोल दिया गया था कि अब आप अपने अपने घर जा सकते हो। उससे पहले हमें कुछ भी बताया नहीं गया था। हमने एम्बेसी से भी पूछा था और यूनिवर्सिटी से भी पूछा था, तो सबने यही बोला था कि अभी सिर्फ पॉलिटिकल वॉर है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। लेकिन फिर जब हमला हो गया तो उसके बाद सारे बच्चे सब घबरा गए और सब सबने एम्बेसी से बात की, सबने बोला, पर उधर से कोई जवाब नहीं आया। फिर हमने हमारे ही हिसाब से बस करके, हमारी रिस्क पे हम लोगों ने अपने हिसाब से बस करके और हम लोग बॉर्डर तक पहुँचे। तब तक हमें किसी का कोई सहयोग नहीं मिला था, किसी की तरफ से कोई बात नहीं हुई थी। फिर बॉर्डर क्रॉस करने के बाद हम लोग स्लोवाकिया की बॉर्डर हमने चूज़ की थी, क्योंकि वहाँ पे कम वहाँ पे बॉर्डर खुली थी। जिस तारीख को हम वहाँ पहुँचे थे अट्ठाईस फरवरी को, उस दिन वहाँ पे बॉर्डर खुली थी, तो हमें दो घंटे के अंदर हमने बॉर्डर क्रॉस कर दी थी। और उसके बाद हमें एम्बेसी ने रिसीव किया था स्लोवाकिया में, और वहाँ पे तो हमें बहुत अच्छे से रखा गया था और वहाँ पे बहुत अच्छे सब अरेंजमेंट थे। हमें वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं हुई किसी भी तरीके की। सब तरीके के वॉलंटियर्स थे और वहाँ पे खुद जो वहाँ के एम्बेसडर हैं वो खुद हमें लेने आए थे, उनने पूरा सहयोग किया। और जो किरण रिजिजू जी हैं वो भी आके हमसे मिल मिल के गए थे, उनने भी पूरा सहयोग किया हमें। उसके बाद हम लोगों को वहाँ से फिर अब रवाना किया था स्पाइस जेट में। उसके बाद हम वहाँ से यहाँ पे पहुँचे तो यहाँ पे आके हमें राजस्थान सरकार ने रिसीव किया था एयरपोर्ट पे, और वहाँ पे उन्होंने हमें बहुत सहयोग किया और हमें राजस्थान हाउस लेके गए थे, वहाँ पे रखा। वो बहुत अच्छे से सबका, सारे बच्चों का अरेंजमेंट था खाने का, रहने का, और उन्होंने ही हमें फिर घर तक अपनी वहाँ उन्हीं के गाड़ी से घर तक पहुँचाया एकदम।
जै के ना सुनने में आई कि आपने जो यूक्रेन में थे भी जगह मौजूद हा, तो भी जहाँ अपना जो भारत का बच्चा है वहाँ का साथ भेदभाव की बात है जो सामने आई, तो थारे साथ में भी इनकी कोई घटना घटित हुई?
नहीं, हमारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि जिस शहर में हम थे वहाँ पे आ, सिर्फ एयर स्पेस पे हमला हुआ था, बाकी किसी भी जगह पे हमला नहीं हुआ था। तो हम लोगों की हम लोगों ने सब बच्चों ने मिलके सबने खुद ने अपनी अपनी बसेस की थी। हम किसी यूक्रेनियन का या किसी और का हमने सहारा नहीं लिया था। सब इंडियंस ने खुद ने खुद की मदद से ही बस वगैरह करके और हम लोग आ गए थे। तो हमें ऐसे कुछ भी फेस नहीं करना पड़ा था। बाकी जो बच्चे रोमानिया बॉर्डर पे और पोलैंड बॉर्डर पे गए थे उनको ये सब चीज़ें फेस करनी पड़ी थी, क्योंकि वहाँ पे यूक्रेनियन सोल्जर्स थे तो वो उनका साथ नहीं दे रहे थे। हम जिस बॉर्डर पे थे हमें किसी ने रोका नहीं।
तो थे जगह जगह मौजूद है अभी जा कोई फायरिंग वगैरह हुई या कोई टीयर गैस कुछ छोड़े गई?
एक रात को हुई थी फायरिंग, जहाँ पे हम लोग अपार्टमेंट में रुके हुए थे, वहाँ पे फायरिंग हुई थी और वहाँ पे ड्रोन्स भी मिले थे और वहाँ पे जो अपार्टमेंट के बाहर बिल्डिंग के नीचे जगह जगह क्रॉस मार्क लगा रखे थे। तो सब बच्चे, सायरन बज रहा था तो सब बच्चे डर रहे थे कि हो सकता है अटैक हो जाए, बट जब तक हम निकले थे तब तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वहाँ पे।
तो जी मतलब थे जगह जगह मौजूद है, अभी थे कोई टीचर का संपर्क में होगा तो थन के लगा अब थारी डिग्री को के रहेगो?
अभी तो सब टीचर्स वो खुद अपनी जान बचा बचा के भाग रहे हैं, वो सब लोग खुद भी डरे हुए हैं, तो अभी कोई जवाब नहीं दे रहा। तो हमारी राजस्थान सरकार से और केंद्र सरकार से यही अपील करते हैं कि जल्दी से जल्दी हमारे लिए भी, क्योंकि फोर्थ फोर्थ ईयर में हूँ मैं, तो चार साल तो हो गए हैं डिग्री के, अभी बाकी दो ही साल बचे थे मेरी डिग्री के। तो मैं चाहती हूँ कि जल्दी से जल्दी वो भी एक्शन ले, हमें भी इंडियन इंडिया में ही कहीं कॉलेज में एडमिशन दे के और हमारी डिग्री पूरी करे और हमें पूरा सपोर्ट करें, क्योंकि ये तो एक तरीके से अनहोनी है, इसका हमें इंडियन स्टूडेंट्स को किसी को नहीं पता था, क्योंकि चार साल हम लोगों ने बहुत अच्छे से वहाँ निकाले, कोई समस्या नहीं हुई, तो ये अचानक से हुआ है सब कुछ, तो हमें भी नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा।
तो अभी है ना आप बात करी राधिका शर्मा जी, वहाँ का साथ में ही है जो वहाँ का घर का परिवार का लोग है वह भी अपने साथ में मौजूद है, वहाँ का पिताजी है, वहाँ का भाई है और वहाँ की माता जी है, वह भी बा लोगों भी बात कर और जान से कि ये घटना के बारे में बा लोगों को जो को क्या कहना है। राम राम जी।
राम राम जी।
तो मतलब अब जाए कि थारा बेटी आज घर आ रहा है और आणु पली जाए कि हर माँ बाप ने चिंता है तो थे के सोचता जी टाइम?
भैया तो मेरी से बात होती रहती तो बठे तो तो कोनी हो डर को माहौल, लेकिन फिर भी डर तो लग गई है। प्रभु की कृपा से बड़े बुजुर्ग का आशीर्वाद से सुरक्षित घर आ गई, मेरे लिए सबसे बड़ी बात है।
डर लगता था, इससे बातचीत होती थी। दो दिन थी, उस दिन ड्रोन वगैरह गए थे तब बात हुई थी, तब तो बहुत डर लगा था कि यहाँ क्या होगा। बट जैसे ही सरकार ने बताया कि यहाँ आ जाएंगे सब, तो फिर इनको फ़्लाइट वाइट अरेंज करवाई, तो बहुत सहयोग मिला उनसे सरकार के द्वारा भी। फिर दिल्ली में भी इनको राजस्थान सरकार ने बहुत सपोर्ट करा, फिर फाइनली आ गई तो बहुत अच्छा लग रहा है।
थे के कहना चाहोगा बाकी का जो माता पिता है, जो बाकी और बच्चा भी अपना भारत में, भारत का जो बच्चा है वह यूक्रेन में फंस रहा है, तो जय थारी बेटी सकुशल लौट के आई है, बाकी लिए थे भी कुछ कहना चाहोगा?
पहले तो मैं धन्यवाद करूँ तारे और मेरी बेटी राजी खुशी आ गई, लेकिन मेरी एक इच्छा यह भी है कि बटे जो भी बच्चा फंस रहे हैं उनकी केंद्र सरकार पूरी मदद करे ताकि वह जल्द से जल्द इवैक्यूएशन हो सके बड़े से, क्योंकि हर पेरेंट्स की यही इच्छा है कि मेरे बच्चों सही सलामत घर पहुँच जाए। अब हमें भी इस चीज़ का तो नहीं पता था कि भी ऐसे युद्ध हो जाएगा। अब ये चार साल इसने निकाले बहुत अच्छे थे और वार से पहले भी इससे बात हुई तो इसने ये कहा था कि हम सेफ हैं और अगले दिन वार हुई तो ये वहाँ से निकल गए स्लोवाकिया होके वहाँ इंडियन गवर्नमेंट ने इनको सपोर्ट किया। राज दिल्ली आने के बाद राजस्थान सरकार ने भी इनका बहुत सहयोग किया। लेकिन मेरी केंद्र सरकार से यही अपील है कि जितने भी वहाँ बच्चे फंसे हुए हैं उनको तुरंत से तुरंत जल्द से जल्द उनके घर पे पहुँचाएँ ताकि उनके पेरेंट्स भी उनको देख के खुशी महसूस कर सकें।
थारो जो कोई वीडियो के बारे में के कहना है वो तो थे मान नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बतायो। वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करियो और चैनल पर नया हो तो चैनल ने सब्सक्राइब ज़रूर करियो।